हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं PHP के अंदर Basic functions के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे Basic functions को कैसे बना सकते हैं, कैसे उनको कॉल कर सकते हैं, कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे और एक नहीं यहाँ पे दो तीन एग्जांपल्स के साथ समझेंगे Basic functions को। और अगर आपको ये नहीं पता कि फंक्शंस क्या होते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा लास्ट वाला पार्ट देखना, उसके अंदर हम लोगों ने फंक्शंस के सारे फंडामेंटल्स को समझा है थ्योरेटिकली, जैसे कि फंक्शंस क्या होते हैं, क्या उनका यूज होता है, कितने टाइप के होते हैं, सिंटैक्स, इंटरव्यू क्वेश्चन, सब कुछ। और उस पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया जाएगा। इवन अगर आप ये प्लेलिस्ट ओपन करोगे, इसके अंदर वीडियो नंबर 35 देखना, यहाँ पे सेम वीडियो मिलेगी आपको। ठीक है, अब बात करते हैं कि Basic function को कैसे बना सकते हैं और उसके लिए मैं जाता हूँ यहाँ पे कोड एडिटर के ऊपर एंड एक न्यू फाइल बनाता हूँ जिसका मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ function dot P H P। इसके अंदर एक PHP का टैग लगाएंगे, सिंपल है। और क्या होता है कि जब भी हम लोगों को एक function बनाना होता है ना, पहले function कीवर्ड का यूज होता है। जैसे कि मैं यहाँ पे करता हूँ function, ये हमारा हो गया function कीवर्ड। उसके बाद में function का नाम जो भी आप रखना चाहते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ टेस्ट, इस तरीके से। यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट चीजें भी मैं आपको बताऊंगा कि function आपको पहले क्रिएट करना चाहिए, बाद में कॉल करना चाहिए, या फिर क्या तरीका रहता है और function के अंदर का कोड कब कॉल होता है, ये सारी चीजें भी। ठीक है, इसके अंदर मैं यहाँ पे कर देता हूँ एको और इसके अंदर लिख देता हूँ function टेस्ट, कुछ भी लिखा मैंने यहाँ पे। और अब मैं इसको रन करने की कोशिश करता हूँ। उसके लिए मैं आता हूँ ब्राउजर के ऊपर और यहाँ पे जो function वाली फाइल होगी उसको मैं ओपन करूंगा। तो बट यहाँ पे कुछ आउटपुट नहीं दिखा आपको। आप बोलोगे कि इसके अंदर हम लोग हम लोगों ने एक एको लिखा तो ये एग्जीक्यूट क्यों नहीं हुआ। इसका रीजन ये है कि जब तक function को कॉल नहीं करा जाता उस function के अंदर का कोड कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होता। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं इसको कॉल कैसे करते हैं। सिंपली आपको लिखना है टेस्ट और ये वाली ब्रैकेट डाल देनी है आपको। ठीक है, इससे आपका function कॉल हो जाएगा। इसका मतलब कि ये वाला कोड जो function का है ना वो अब एग्जीक्यूट होगा। अब इसको चेक कर लेते हैं एग्जीक्यूट हो रहा है कि नहीं हो रहा। Here we go. ठीक है, ये एग्जीक्यूट हो रहा है। ठीक है, तो ये तो हो गया एक सिंपल सी चीज। अब इस function को मल्टीपल टाइम आप लोग कॉल कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे तीन चार बार कॉल कर दिया और आप यहाँ पे देखोगे कि तीन चार बार कॉल भी हो गया, एक ही लाइन के अंदर कॉल हो गया, कोई बात नहीं। थोड़ा सा डिटेल के अंदर समझते हैं। अब आपको बहुत अच्छे से समझ में नहीं आया होगा कि एक्चुअल में इसका यूज होता क्या है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक function फिर से क्रिएट करूंगा, इसका नाम यहाँ पे रख देता हूँ डिस्प्ले यूजर डिटेल्स। ठीक है, मैंने कुछ भी function का नाम रखा, कुछ भी नहीं रखा, एक मीनिंगफुल नाम रखा है मैंने यहाँ पे। आप देख सकते हो, आपको इसके नाम से समझ में आ रहा होगा कि हम लोग यूजर की डिटेल्स को डिस्प्ले करवाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे करता हूँ एको और इसके अंदर सिंपली लिखूंगा यूजर नेम is Anil. ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ताकि इसके बाद में अगर मैं कुछ भी लिखूं तो वहां पे थोड़ा सा लाइन ब्रेक आ जाए, मैं यहाँ पे बी आर टैग यूज कर लेता हूँ, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ओके। तो अब एक बार के लिए इसको हम लोग डिस्प्ले करवाएंगे, बट थोड़ा सा और कंटेंट लिख लेते हैं इसमें। इसके बाद मैं लिखता हूँ यूजर की एज, जैसे कि यूजर एज is twenty seven. उसके बाद में कह सकते हो एक फिर से बी आर टैग लगा सकते हो आप चाहो तो। देन उसके बाद में लिखेंगे यहाँ पे एको User email ID is, आप कह सकते हो Anil at the rate test dot com. ये मेरी ईमेल आईडी नहीं है, जस्ट मैंने एक डमी ईमेल आईडी बनाई है यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद में हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इस function को कॉल करते हैं। बट अच्छा, थोड़ा सा ना यहाँ पे क्या करते हैं, एक एच आर टैग भी लगा देते हैं। एच आर टैग का आपको पता है ना क्या यूज होता है उसका, अगर नहीं पता मैं आपको बता देता हूँ। एक लाइन खींचने के लिए आप लोग एच आर टैग का यूज कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो हमारा function था डिस्प्ले यूजर डिटेल, इसको कॉल कर लेता हूँ। मैंने इसको कॉल करा और यहाँ पे मैं जैसे ही इसको, अच्छा कहीं ना कहीं गड़बड़ हो गई, यहाँ पे मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाया यार, जे एस का प्रॉब्लम है because J S पे भी काम करता हूँ ना। तो यहाँ पे देखो एक बार ये function कॉल हुआ और इसने ये वाली आउटपुट दे दी। और इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि एक काम को जब आपको मल्टीपल टाइम करना होता है तो आप लोग उसके लिए function बना सकते हो। तो अब मान लो ये function मैंने यहाँ पे कॉल करा, उसके बाद में मैंने यहाँ पे कॉल करा इसको, तो अब देखो यूजर की डिटेल दो बार पेस्ट हो गई। और इस function का एक ही काम होगा, इस यूजर की डिटेल प्रिंट करना। ऐसा नहीं कि एक बार यूजर की डिटेल प्रिंट कर रहे हो, उसके बाद में इसी function से लॉग इन करवा रहे हो, इसी function से लॉग आउट करवा रहे हो, ऐसा नहीं बनाते हैं। वो प्रॉपर functions वाली कह सकते हो स्टैंडर्ड नहीं माना जाता, ठीक है। ओके, जैसा कि हम लोग इसको मल्टीपल टाइम कॉल कर रहे हैं तो जितनी बार कॉल करेंगे उतनी बार इसका आउटपुट हमें यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। अच्छा, एक तो ये चीज हो गई। एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि एक function के अंदर क्या हम लोग दूसरे function को कॉल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, इसके अंदर कभी कोई दिक्कत नहीं आती। जैसे कि मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक और function, function डमी करके मैंने function बनाया, ठीक है। और इसके अंदर मैंने एक एच वन टैग ले दिया, एको, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ एक एच वन टैग, ठीक है। और इसको मैं क्लोज करूंगा और यहाँ पे लिख दूंगा यूजर डिटेल्स, डी कैपिटल कर देते हैं, डिटेल्स, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं क्या करूंगा, इसको ना सबसे पहले इस function के ऊपर ही कॉल कर दूंगा इस तरीके से, और जैसे जैसे हम लोग इस यूजर डिटेल को कॉल करेंगे ये अपने आप इसके अंदर कॉल होता रहेगा। और यहाँ पे देखो हर बार यूजर डिटेल इस तरीके से लिखा हुआ आ गया। सो, ये एक इंटरव्यू क्वेश्चन था कि function के अंदर function को कॉल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। एक और function बना लो, उसको आप डमी के अंदर भी कॉल कर सकते हो, ठीक है। एक गलती कभी मत करना कि डमी function को आपने इसमें कॉल करवा दिया यूजर डिटेल के अंदर, और यूजर डिटेल के अंदर आपने यूजर डिटेल को आपने डमी वाले function में कॉल करवा दिया, यानी कि एक दूसरे को एक दूसरे के साथ में कॉल करवा दिया। इससे क्या होगा, इनफाइनाइट लूप चला जाएगा। एक function दूसरे function को प्रिंट करेगा, दूसरा पहले वाले को function को प्रिंट करेगा, तो लूप के अंदर चला जाएगा। ये चीज हमें नहीं करनी चाहिए। Alright, so that's all for this part. Interview question में क्या क्या सीखा हम लोगों ने, एक function के अंदर एक दूसरा function कॉल कैसे कर सकते हैं, एक function को दूस, एक दूसरे के अंदर डायरेक्टली कॉल नहीं करना चाहिए, कंडीशनली आप कॉल कर सकते हो बट डायरेक्टली कॉल नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा करोगे तो इनफाइनाइट लूप के अंदर चीजें हमारी जा सकती हैं। एक आपसे यही पूछ सकते हैं कि क्या हम लोग एक function को पहले कॉल करवा सकते हैं और उसको बाद में क्रिएट कर सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पे देखो function हम लोगों ने कॉल पहले कर दिया और इसको बना बाद में रखा है। बिल्कुल कर सकते हैं, इसके अंदर कभी भी कोई दिक्कत नहीं होती। पहले पूरा का पूरा कोड एग्जीक्यूट होता है, उसके बाद में function कॉलिंग चलती है। सो ऐसा भी हो सकता है कि पहले आप function को कॉल कर लो, उसके बाद क्रिएट कर लो, परफेक्टली सही काम करेगा, उसमें आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। ऑलराइट, सो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल थी। So please like this video, share your feedback in comment section और प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन है। Thank you guys.